Namaskar, मेरा नाम है मित्र, Gadgets 4 You के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों finally Samsung Galaxy F62 India में लॉन्च हो चुका है, जो कि अपने साथ लेकर आता है एक फ्लैगशिप चिपसेट एक्सिनोस 9825, सात हज़ार एम एच का बैटरी और सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले। वैसे इस फ़ोन में और भी काफ़ी सारे खासियत हैं, तो चलिए आज के इस वीडियो में अनबॉक्स करते हैं Samsung Galaxy F62 को और देखते हैं कि कैसा है ये फ़ोन। लेकिन दोस्तों साथ ही यहाँ पर हम साइड बाय साइड कंपैरिजन भी करने वाले हैं गैलेक्सी m51 के साथ में, ताकि हमें डिफरेंसेस पता चल सके कि m51 और f62 में क्या डिफरेंस है। तो चलिए अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का बॉक्स हमको देखने को मिल रहा है f62 का। ऊपर की तरफ लिखा है f62 और यहाँ पर है फ़ोन का पिक्चर। हालांकि बैक साइड में कोई भी की हाईलाइट फीचर नहीं है, तो डिटेल में बात करने ही वाले हैं आज के इस वीडियो में। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है गैलेक्सी m51 भी, तो साथ में साइड बाय साइड कंपैरिजन भी करते जाएंगे कि क्या-क्या डिफरेंस हमको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं f62 versus Galaxy m51। लेकिन स्टार्ट करते हैं सबसे पहले गैलेक्सी f62 की अनबॉक्सिंग के साथ में। तो बॉक्स को ओपन करते ही हमें यहाँ पे देखने को मिलता है एक एनवलप, जहाँ पर है दोस्तों एक सिम इजेक्टर टूल और कुछ डॉक्यूमेंटेशंस। इसके बाद दिया गया है ये डिवाइस और ये हमारे पास अवेलेबल है लेजर ग्रीन कलर में, लेकिन अभी के लिए इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बॉक्स के कुछ और कंटेंट। इसके बाद दोस्तों है सैमसंग का सुपर फास्ट चार्जर, जो कि आता है 25 वॉट की आउटपुट रेटिंग के साथ में, और लास्ट में एक डेटा केबल जो कि है type C to type C port में। और दोस्तों ये है Samsung Galaxy F62 और जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये हमारे पास अवेलेबल है लेज़र ग्रीन कलर में। हालांकि कुछ कलर ऑप्शन आपको और भी देखने को मिल जाएंगे जो कि अभी आपकी स्क्रीन पे आ रहे होंगे। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि नो डाउट अच्छी कलर चॉइस है और ये आपको मिलता है लेज़र ग्रेडेड फिनिश के साथ में, मतलब आप ड्यूअल शेड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी प्लीजेंट डिज़ाइन हमको देखने को मिलता है। हालांकि अगर मैं बात करता हूँ बिल्ड क्वालिटी की, तो ये आपको पॉलीकार्बोनेट ही देखने को मिलेगा और हाँ, हैंड्स ऑन फील से भी हमें ऐसा पता चल रहा है। तो दोस्तों ये था इस फ़ोन का डिज़ाइन। हालांकि इस फ़ोन के डिज़ाइन में एक अच्छी बात यह है कि इस फ़ोन में आपको सात हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है, लेकिन वेट बहुत ज़्यादा नहीं है। मुझे लगता है 210-215 ग्राम के आसपास का वेट होगा, जो कि हमें 5000 बैटरी वाले फ़ोन्स में भी देखने को मिलता है। तो वेट बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये एक डिज़ाइन में अच्छी बात हो सकती है। और वैसे आप कैमरा कटआउट देख सकते हैं जो कि इंटरेस्टिंग है। फ्रंट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले, मतलब पंच होल डिस्प्ले, जो कि आपको मिलता है सेंटर साइड में। तो ये था दोस्तों इस फ़ोन का डिज़ाइन। अब दोस्तों यहाँ पर मैं फिजिकल ओवरव्यू में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन फिर भी आपको बता दूँ कि इस फ़ोन में हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको 3.5 जैक देखने को मिल जाता है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। ये प्राइमरी माइक है और जो सेकेंडरी माइक है वो भी आपको ऊपर की तरफ देखने को मिल जाएगा। इस तरफ जो सिम ट्रे है यहाँ पे आप दो सिम कार्ड के साथ में मेमोरी कार्ड लगा पाएंगे, तो ये भी एक अच्छी बात है। चलिए थोड़ा सा कंपेयर करना चाहें m51 से, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लुक एंड फील है वो काफ़ी हद तक सेम है, लेकिन हाँ जो आपको ग्रेडेड फिनिश देखने को मिल रहा है f62 में ये थोड़ा सा अलग आपको देखने को मिलेगा, जो कि हमें m51 में देखने को नहीं मिलता था। लेकिन हाँ जो हैंड्स ऑन फील है वो काफ़ी हद तक आपको सेम ही देखने को मिलेगा दोनों ही फ़ोन्स में, क्योंकि दोनों ही फ़ोन्स का जो स्क्रीन साइज़ है वो भी सेम है 6.7 इंचेस और दोनों ही फ़ोन्स में आपको जो बैटरी देखने को मिलता है वो भी सात हज़ार एम एच का है। तो चाहे फिर मैं बात कर लेता हूँ थिकनेस की, चाहे मैं बात कर लेता हूँ डायमेंशंस की, तो वो लगभग सेम है, वेट भी ऑलमोस्ट सेम है। तो कुछ ऐसा डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है दोस्तों दोनों ही फ़ोन्स का। फ्रंट साइड की बात करता हूँ तो दोनों ही फ़ोन्स यहाँ पर भी बिल्कुल सेम है, क्योंकि दोनों ही फ़ोन्स में आपको एक इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले देखने को मिल रहा है। चलिए मैं अब f62 को कर लेता हूँ कंप्लीट सेटअप और फिर बात करते हैं इस फ़ोन के बारे में डिटेल में और कंपैरिजन भी करेंगे डिटेल में m51 के साथ में। तो दोस्तों फ़ोन हो चुका है कंप्लीट सेटअप और हम आ गए हैं गैलेक्सी f62 के होम स्क्रीन पे। और दोस्तों फ़ोन को ऑन होते ही सबसे पहले यहाँ पर हमें देखने को मिलता है एक अमेजिंग डिस्प्ले, जी हाँ, जो कि आपको मिलता है 6.7 इंचेस का, और ये है सैमसंग का सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले। वैसे दोस्तों डिस्प्ले का परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना ब्राइट डिस्प्ले है। इनफैक्ट अगर मैं बात करता हूँ इस वीडियो में तो कलर्स आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेंट और पंची हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है वो अच्छा है। कुल मिला के दोस्तों डिस्प्ले के मामले में यहाँ पर काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है। वैसे ऐसा डिस्प्ले हम सैमसंग के पहले वाले फ़ोन्स में भी देख चुके हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मैं इसे साइड से देखता हूँ, डिफरेंट व्यू एंगल से देखता हूँ, तो भी डिस्प्ले काफ़ी ब्राइट देखने को मिल रहा है, मतलब ब्लैक नहीं हो रहा है। तो डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, यहाँ से आपको कोई भी कंप्लेंट होने वाली नहीं है। और साथ ही दोस्तों अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ गैलेक्सी m51 से, तो ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि दोनों ही फ़ोन्स में आपको मिलता है 6.7 इंचेस का स्क्रीन साइज़ और दोनों ही फ़ोन्स का जो डिस्प्ले क्वालिटी है वो भी बिल्कुल सेम है। यहाँ पर दोनों ही फ़ोन्स आते हैं सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले के साथ में। रेजोल्यूशन आपको फुल एच डी प्लस देखने को मिलने वाला है और दोनों ही फ़ोन्स आते हैं इन्फिनिटी ओ डिस्प्ले के साथ में। यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ बेजल साइज़ की, हेड और चिन के साइज़ की, तो ये भी आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलेगा। तो दोनों ही फ़ोन्स में दोस्तों कोई भी डिफरेंस अभी तक तो मुझे देखने को नहीं मिला है, चाहे फिर अगर मैं बात करता हूँ डिज़ाइन की, हैंड्स ऑन फील की, या फिर मैं बात कर रहा हूँ डिस्प्ले की। हालांकि यहाँ पर जो डिज़ाइन हमको बैक साइड से देखने को मिल रहा था ग्रेडेड के साथ में, तो वो डिफरेंस तो है ही, लेकिन जो हैंड्स ऑन फील वगैरह है ये सारी चीज़ें बिल्कुल सेम देखने को मिल रही हैं। दोस्तों यूआई की बात करते हैं तो एक डिफरेंस मुझे यहाँ पे देखने को मिला कि जो f62 है ये आपको लेटेस्ट यूआई के साथ में देखने को मिलता है, जो कि है सैमसंग का वन you आई 3.1 वर्जन, और ये काम करता है एंड्रॉयड 11 के साथ में, जबकि जो m51 है ये आपको अभी एंड्रॉयड 10 के साथ में देखने को मिल रहा है, मतलब वन you आई 2.5 वर्जन के साथ में। तो हो सकता है कि जल्दी आपको m51 में अपडेट देखने को मिल जाए, लेकिन हाँ f62 जो है ये आपको लेटेस्ट एंड्रॉयड और लेटेस्ट यूआई के साथ में देखने को मिलता है। अब बात की जाए दोस्तों कैमरा की, तो दोनों ही फ़ोन्स आपको मिलते हैं क्वाड कैमरा सेटअप के साथ में और प्राइमरी सेंसर दिया गया है दोनों ही फ़ोन्स का 64 मेगापिक्सल। इसके अलावा जो कैमरा सेंसर है वो भी आपको दोनों ही फ़ोन्स में सोनी I am x 682 देखने को मिल रहा है। इसके अलावा ultra wide sensor, macro sensor, depth sensor तीनों ही फ़ोन्स में बिल्कुल सेम आपको देखने को मिलेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों ही फ़ोन्स का जो कैमरा स्पेसिफिकेशन है वो बिल्कुल सेम आपको देखने को मिल रहा है। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो वहाँ पे भी 32 मेगापिक्सल का सेल्फी है दोनों ही फ़ोन्स में। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों ही फ़ोन से कुछ कैमरा सैम्पल्स भी लिए और इन्हें देखकर मैं कह सकता हूँ कि नो डाउट दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे थे। हालांकि मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिला है, अभी हमने इनको बहुत ज़्यादा टेस्ट नहीं किया है, लेकिन जो फर्स्ट इंप्रेशन की इमेजेस हैं वहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है और ये आप खुद भी जज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ पोर्ट्रेट पिक्चर्स भी देखने को मिलेंगी, तो फर्स्ट इंप्रेशन में तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाँ आगे जाके इन्हें और टेस्ट करेंगे और फिर देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। फ्रंट कैमरा की इमेजेस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये भी मुझे लगभग सेम से ही देखने को मिल रही हैं। तो कुछ दोस्तों ऐसा था दोनों ही फ़ोन्स का कैमरा। इसके अलावा दोस्तों कैमरा में काफ़ी सारे और भी फीचर हमको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि सिंगल टेक, इसे काफ़ी ज़्यादा और इम्प्रूव कर दिया गया है। इसके अलावा फ़ोटो, वीडियो, इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ प्रो वीडियो की, पोर्ट्रेट वीडियो की, प्रो मोड की, नाइट मोड की, पोर्ट्रेट मोड की, मैक्रो की, hyper lapse, super slow motion, slow motion और भी आपको A R doodle, panorama, food mode, ये काफ़ी सारे ऑप्शन और देखने को मिल जाते हैं, जो कि सैमसंग की अभी रिसेंटली काफ़ी सारे डिवाइसेस में हम ऑलरेडी देख चुके हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पर आपको सैमसंग का वन you आई 3.1 वर्जन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें इंप्रूव हुई हैं। जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ सिंगल टेक की, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुआ है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ पोर्ट्रेट वीडियो की, जहाँ पे आप पोर्ट्रेट मोड में वीडियो को कैप्चर कर पाएंगे फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा से, इसे काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है। तो ये चीज़ आपको f62 में थोड़ी सी बेटर देखने को मिलेगी m51 से। लेकिन दोस्तों अब हम आ गए हैं दोनों ही फ़ोन्स के बीच में एक मेन कंपैरिजन की तरफ, जो कि है परफॉर्मेंस कंपैरिजन। अब क्योंकि हम जानते हैं कि m51 हमें देखने को मिल रहा है स्नैपड्रैगन 730G chipset के साथ में, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ f62 की, तो यहाँ पे दिया गया है एक फ्लैगशिप चिपसेट जो कि है एक्सिनोस 9825 चिपसेट, और ये सेम चिपसेट हमने देखा था नोट 10 प्लस में, मतलब एक फ्लैगशिप लेवल का चिपसेट आपको देखने को मिलता है दोस्तों f62 में। इनफैक्ट अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ स्नैपड्रैगन 730G से, तो दोस्तों हम बेंचमार्क स्कोर भी देख सकते हैं और यहाँ पर भी हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा आप रैम और स्टोरेज के भी स्पीड टेस्ट देख सकते हैं। तो परफॉर्मेंस तो दोस्तों नो डाउट बहुत ही बेहतरीन हमको देखने को मिलने वाला है एक्सिनोस के 9825 में। वैसे यहाँ पर हमने कुछ गेम्स भी ट्राई किए और इनका भी परफॉर्मेंस दोस्तों नो डाउट कमाल का हमको देखने को मिला। बात करते हैं दोस्तों बैटरी की, तो जैसा कि हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि इन दोनों ही फ़ोन्स में देखने को मिलता है सात हज़ार एम एच का बैटरी। तो बैटरी के मामले में तो मुझे लगता है कि कोई भी कंफ्यूजन होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बड़ा बैटरी साइज़ है और दोनों ही फ़ोन सपोर्ट करते हैं 25 वॉट का सुपर फास्ट चार्जिंग। वैसे गैलेक्सी m51 के लिए हम बैटरी ड्रेन और चार्जिंग टेस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि ऐसे ही रिजल्ट्स f62 के भी आने वाले हैं, लेकिन हाँ बहुत ही जल्द हम f62 का भी चार्जिंग और बैटरी ड्रेन कर देंगे, जिसका लिंक आपको कार्ड्स में देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी की बात करते हैं तो दोस्तों f62 में भी हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर ही देखने को मिलता है। अब यहाँ पर सुपर एमोलेड पैनल है तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया जा सकता था, लेकिन पता नहीं क्यों। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर की परफॉर्मेंस की, तो ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलता है, काफ़ी एक्यूरेट है और काफ़ी फास्ट भी हमको देखने को मिल रहा है। फेस अनलॉक का फीचर भी काफ़ी अच्छे से काम कर रहा था, तो कोई भी कंप्लेन हमको यहाँ पे अभी तक देखने को नहीं मिली है। इसके अलावा दोस्तों f62 में हमें सैमसंग पे का फुल वर्जन देखने को मिल जाता है जो कि हमें देखने को नहीं मिलता था सैमसंग के गैलेक्सी m51 में। और वहीं अगर मैं बात करता हूँ नॉक सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर हमें नॉक सिक्योरिटी का भी फुल वर्जन दिया गया है और इसीलिए हमें सिक्योर फोल्डर भी देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों ये था सैमसंग का गैलेक्सी f62 और प्राइस के हिसाब से नो डाउट एक बहुत ही अच्छा पैकेज है। फिर चाहे यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस की, चाहे हम बात कर लेते हैं फ़ोन के डिस्प्ले की, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं फ़ोन की चार्जिंग स्पीड की, बैटरी की, तो नो डाउट मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा ये फ़ोन। बाकी आप बताइएगा दोस्तों क्या है आपके मन में, वो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वैसे आज की इस वीडियो में हमने आपको इन दोनों ही फ़ोन्स के बीच में साइड बाय साइड कंपैरिजन भी दिया, तो मुझे लगता है कि आपके लिए थोड़ा सा और ईजी हो जाएगा दोनों में से फ़ोन को चूज़ करना। तो आप किसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो भी आप नीचे हमें कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बस यही था आज की इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।